अगर आप एक independent artist है और अपने गाने release करते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें end तक ताकि आपका काम कोई और ना चुरा सके और अगर आप अपने गाने release नहीं करते और करना चाह रहे हैं तो अपना कोई भी गाना public मत कीजएगा बिना इस वीडियो को end तक completely देखें हेलो गाइज, welcome back to the channel, मैं हूँ Sir Gama और ये वीडियो हिस्सा है मेरी YouTube वीडियो सीरीज का जिसका नाम है All About Music Business for Independent Artists अब ये वीडियो सीरीज dedicated है सारे independent artist को जो अपने गाने खुझ से release करते हैं और वो किसी बड़े label या किसी established label के साथ काम नहीं करते हैं जो independent है उनके लिए, music industry और music business के ऐसे बहुत सारी secrets है और ऐसी knowledge है जो किसी independent artist को मतलब ज़ादा अतर independent artist को उसके बारे में पता भी नहीं है उन्होंने इसका नाम भी नहीं सुना इन चीज होगा बट music labels इसमें expert होते हैं पर अगर आप independent है तो आप खुद के music label है तो आपको ये सारी music business की knowledge जाननी बहुत ज़ादा ज़रूरी है तो अगर आप ये सब चीज़ें जानना चाहते हैं तो मेरी पूरी video series को starting से end तक देखें जिसका link आप देख सकते हैं यहां top पर और आपको video की description में भी मेरी video series का link मिल जाएगा बिना और time use किये आते हैं आज के topic पर जिसका नाम है trademark देखिए trademark बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लोग नहीं कराते हैं इसको I don't know why but trademark का मतलब क्या होता है सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ trademark ये होता है कि आप अपने business के नाम को government में register कर दें और वो नाम uniquely आपका हो जाए और एक certificate of proof आपको मिल जाए कि इस नाम से जो भी products market में available है आपके गाने आपके products है अगर आप musical artist है तो अगर आप release करते हैं तो जो आपका गाना जो audio file निकलके आती है जिसको आप हर जगा release क आपका तो बच्पन में रखा नहीं होगा अगर आप किसी और नाम से release करते हैं मैं आपको एक example देता हूं देखिए मेरा legal name है हर्ष मेरा legal name Sir Gama नहीं है मेरे ममी पापा ने मेरा नाम Sir Gama नहीं रखा था और उनने मेरा नाम हर्ष रखा था बट मैं जब music release करता हूं तो वो म Sir Gama के नाम से release करता हूं जैसे कि माने जी आप बादशा के गाने सुनते होंगे इंडिया के सबसे बड़े rappers में से माने जाते हैं भी वो एक वो बादशा के नाम से गाने release करते हैं बट उनका legal name बादशा नहीं है तो बादशा का real name है आदित्य प्रतीक सिंग से सोधिया जो बादशा के नाम से गाने या प्रॉडक्स रिलीज हो रहे हैं वो आदित्य प्रतीक सिंग से सोधिया या फिर जो Sir Gama के नाम से रिलीज हो रहे हैं वो हर्श अगी ओन करता है ऐसा ना हो कि कल को को कोई और Sir Gama के नाम से ट्रेडमाक करके प्रूफ आफ ओनर्शिप ले ल लीगल चीज होती है जिसको कोई कोट में डिनाई नहीं कर सकता God forbid कल को कोई लीगल किसी चीज में आप फस जाते हैं तो आपके पास एक प्रूफ रहता है कि मेरे पास इस चीज का ट्रेडमाक है मैं ओनर हूं राइट फुल इस पर्टिकुलर ब्रैंड या इस पर्टिकुल चीज के बना कर रिलीज तो आप कर दोगे अपने बिजनस को सेटल कैसे करोगे मुजिक इंडस्ट्री में तो ये कोई नहीं बता रहा है तो ये सब जानने के लिए और ये इनिशिटिव मैंने लिया है और मैं ये सब चीजे से खाना स्टार्ट कर रहा हूं यूटियोग प अगर आपका नाम जैसे की अरिजीट सिंग है अरिजीट सिंग का लीगल नेम भी अरिजीट सिंग है और उनके गाने जब निकलते हैं वो भी अरिजीट सिंग के नाम से ही निकलते हैं अगर आप अपने सेम नाम को यूज कर रहे हैं अपने आर्टिस नेम के जगा तो आप आपको उस नाम को trademark कराने की कोई जूरत नहीं है बट अगर आप कल को कोई company खोलते हैं या अपना umbrella company खोलते हैं या फिर आप कोई sort of एक label खोलते है independent तो आपको वो company का name trademark कराना ज़रूरी है अगर आप अपने गाने उसी नाम से रिलीज कर रहे हैं जो आपको original नाम है तो आपको उस नाम को trademark कराने की कोई जूरत नहीं है तो first चीज कि trademark करने से पहले क्या-क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए देखिए अगर आप किसी और नाम से अपना music रिलीज करना चाहते हैं अपना कोई interesting नाम रखना चाहते हैं जो आपको सबसे पहले वो नाम decide करना है क्योंकि अगर आपका नाम change हो रहा है बार बार अगर आप final नहीं कर पा रहे हैं कि आप किस नाम के साथ जाएं तो problem क्या होती है कि अगर आप trademark एक बार ही करा लेंगे और उसका एक logo final करना है logo आप future में change करेंगे तो वो अलग बात है बट starting के लिए आपको एक logo जो थोड़ा सा catchy हो, interesting लगे और simple हो जितना simple logo होगा उतना ज़्याद अच्छा लगेगा logo को तो एक logo simple but attractive और एक artist name ये दू चीज़े आपको final करनी है उसके बाद ही आप trademark की उपर जाएं और artist name final करने में मेरे जैसे गलती ना करें देखे, लोगों को मेरा artist name बड़ा पसंद आता है sir, gama बट कई लोग इसको सारे gama से confuse करते थे बट वो मेरे लिए एक अच्छी बात भी है क्योंकि सारे gama एक music से related phrase है सारे gama और sir gama यह मैंने सोच के नहीं रखा था बट यह by chance हो गया बट इसमें problem कहां आती है सारे gama और sir gama में मुझे कोई problem नहीं है रिलेट करें बट सारे gama एक बहुत बड़ा music label है तो मेरे को उससे confuse कर दिया जाता है कभी-कभी और online भी कभी आप sir gama लिखो तो वो कभी-कभी पूछ लेता है कि did you mean सारे gama music तो बस यह चीजें हैं तो आप यह सब चीजें देखें कि आपका artist name थोड़ा unique होना चाहिए थोड़ा different होना चाहिए और अगर वो exclusive हो तो better है exclusive से मेरा मतलब है कि वो artist name पहले exist ना करता हो तो वो जादा better है trademark करने से एक और फाइदा अगर मैंने अपने नाम को अपनी class में trademark करा लिया class क्या होता है मैं अभी आपको बताता हूँ अगर मैंने trademark करा लिया तो same नाम से same business कोई और नहीं कर सकता at least इंडिया में या जिस भी country में आप रहते हैं वहाँ पर अगर मैंने sir gama को trademark करा लिया है तो फिर sir gama नाम का और same logo के साथ trademark एक और same class में नहीं हो पाएगा अब classes क्या होती है जब आप trademark कराते हैं तो आप हर industry में आप उस नाम को trademark नहीं करते हैं classes हर industry के हिसाब से separately divided होती है और हमारी जो musical industry या जो arts या entertainment industry है उसका होता है class 41 तो आपको अपना artist name class 41 के अंडर trademark कराना होता है तो मैंने अपना sir gama का trademark class 41 के अंदर कराया हुआ है और उसके अंदर आपको description देनी होती है प्रॉपर कि आप क्या काम करते हैं बिजनस किस चीज़ का है आप क्या क्या services देते हैं उस class 41 के अंदर sir gama के नाम और मेरे जैसे लोको का trademark दोबारा कोई और नहीं कर सकता है वो अब मेरे नाम पे exclusive हो गया है ये फाइदा होता है trademark कराने का कोई आपका business आपस नहीं चीन सकता है और ये आपके पास legal proof है कि ये business आपके नाम पे है जो आपको future में बहुत जादा help करता है जब आपका business expand होता है या आप थोड़े बड़े artist बनते हैं तो it is very helpful अब आते हैं इसकी fees पर trademark की जो fees होती है trademark की fees, government fees अभी के इस आप से आएगेस है 4500 रुपीस और trademark आप खुद नहीं कर सकते है मैं भी कर सकते हो बट उसके लिए कुछ qualifications रही होती है बट मैं recommend करूँगा कि आप अपना trademark किसी trademark lawyer से या फिर कोई practicing CA हो जो trademark में expert हो और जो trademarks करता हो आप उनसे ही करवाएं उनकी fees जितनी भी होगी वो थोड़ी approximately extra होगी और government approximate something 4500 से 5000 के बीच में government की जो stamp fees होती है वो होती है अगर मोटा मोटा देखा जाए तो कुछ 8000 के आसपास 8000 से 10,000 के बीच में आपका trademark application फाइल हो जाता है अब इसमें problem कहां आ सकती है trademark फाइल होने के बाद आपको objection आ सकता है जो मेरे पिछले दो trademark में आया मैं काफी सारे trademark करा चुका हूँ अलग-अलग business में मैंने बहुत सारे काम शुरू किये थे एक time पर तो मेरे last दो trademark में objection आया है जिसमें से दो objections अभी मेरे valid है वो चल रहे हैं अभी वो clear नहीं हुए है कुछ भी objections आ सकते हैं तो जब objection आते हैं तो आपको 30 दिन का time देते है reply करने के लिए उसका reply file करने के लिए जो objection है उसको आप किसे साब से clear करें और वो जो clarification मांग रहे हैं आप उसकी clarification अच्छे से दें ताकि आपको trademark मिल जाए और वो clarification देने के लिए आपको 30 days का time दिया जाता है और उनी 30 days में आपके जो trademark lawyer या फिर जो CA हैं जिन्होंने आपके लिए trademark apply किया है वही उसका reply properly file करें एक और चीज होती है जिसका नाम होता है word mark अब trademark और word mark में क्या difference होता है मैं आपको मोटा मोटा बता सकता हूँ बट इसके बारे में ज़्यादा detail आपको कोई अच्छा trademark lawyer ही बता पाएगा बट मैं इतनी detail बता सकता हूँ जितनी आपको जानने के जरुरत है as a musical artist trademark होता है logo पे based आप जो logo देंगे वो उस logo को trademark कर देंगे कि इस logo का कोई और business दुबारा इस class में नहीं बन सकता है और जो word mark होता है वो आपका नाम के उपर trademark करेंगे कि इस नाम का business इस class में दुबारा नहीं बन सकता है तो word mark उनके लिए होता है जो अभी अपना logo नहीं बना पाए या उनके पास अभी logo है नहीं या future में बनाएंगे एट्सेकर एट्सेकर बट अगर आपका logo ready है और मैं prefer करूँगा कि आप अपना logo ready करें और उस ही logo को use करें अपने trademark को करने में wordmark से better आप logo file कर दें अगर आप एक logo बना लें अपना logo बनाएं और trademark करें बस मैंने आपको for information बता दिया कि trademark और wordmark में ये दो differences होते है अब क्या क्या चीजे आपको trademark करने चाहिए वो मैंने आपको बता दिया था कि अगर आप कोई company खोलते हैं या कोई छोटा सा label खोलते हैं उसका नाम आपको trademark कराना बहुत जरूरी होता है और अगर आपका artist name आपके legal name से different है तो उसको भी trademark कराना बहुत जरूरी होता है ये trademark कराने का best time कब है इसके अंदर एक cost होती है जो मैंने आपको बताई करीब 8-10,000 रुपे approximately आपके starting में लग जाएंगे अगर इससे सस्ता कोई आपको करके दे रहा है तो बहुत ही जादा अच्छी बात है best time trademark का है कि जब आपके पास पैसे हो सबसे पहले इसके अंदर invest करें क्योंकि आप मेहनत करेंगे, गाने बनाएंगे, गाने रिलीस करेंगे और भी काफी सारी चीज़े करेंगे, music videos पी उपर invest करेंगे और कल को ये business कोई और आपसे ना चीन ले या फिर आपको कोई legal entity का आपके पास proof भी ना हो कि ये आप own करते है business इसके लिए मैं हमेशा recommend करूँगा कि सबसे पहले जब भी आपके पास थोड़ी सी भी investment के लिए amount हो, उसको trademark में invest करें और अपना business सबसे पहले secure करें अगर आपको आज की वीडियो में कुछ भी नया सीखने को मिला और आप ऐसी चीज़े और सीखना चाहते हैं और आगे आने वाली वीडियो में तो सबसे पहले subscribe करें इस चानल को और like करें इस वीडियो को और please comment करें अगर आपको कुछ मुझसे doubt हो या कुछ पूछना हो या अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी या अगर आप कोई आप नई ऐसी वीडियो और जानना चाहते हैं और चाहते हैं कि मैं उस पर वीडियो बनाऊ comment करें उस पर और subscribe करें चानल को और follow करें मुझे Instagram पर उसका username आपको यहीं कहीं मिल जाएगा screen पर और आपको link मिल जाएगा description में अगर इतनी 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 अगर थोड़ी सी भी आपकी help हुए इस वीडियो से तो please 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 subscribe and like the video इससे बहुत motivation मिलती है मुझे ताकि मैं नई नई वीडियो और बना सकूँ और अपना time और money invest करके आपके लिए और नई ऐसी information ला सकूँ जो अभी YouTube पर कोई नहीं दे रहा है free में बट मैंने initiative लिया है और मैंने यह start किया है तो please support और अगर आप मुझे directly support करना चाहते हैं तो आपको link of buy me a coffee मेरी description में मिल जाएगा आप उस पे जाकर भी मुझे directly support कर सकते हैं मिलते हैं एक नई वीडियो में नई topic के साथ नई knowledge के साथ नई information के साथ तिल देन स्टे सेफ टे केर बबाए और से यू सून